गुद मॉर्निंग इस्टुडेंट मैसेलफ अंजनी कुमार प्रजापथी वेलकम तु मैं जैनल बेटा आज हम लोग जो जिस टॉपिक पर बात पिरने चल रहें उसका नाव है इस चैप्टरम ये क्लास 10 को टॉपिक है अलग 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 लाइसन में लिखते हैं यहां मैं इस बुक को प्रिफरेंस दे रहां उस बुक में ये चैप्टर शिक्स है ये वेटा टॉपिक है आई से सी बोर्ड सी बोर्ड सी बोर्ड ऐले लाइज अधर स्टेट एक्जामनेशन का कोई भी बोर्ड हो सब में यह होता है और इस्पेक्ट्रम के बारे में हम लोग जानता हों कि आयहां पर विटाव कर सेंवे आएससे यहां पर उनस्तु फैक्ट्रम से और इस साइड में यह प्लाटो है और साइड में तो वन टू अर्ट connecting और बाटम 5 faces होते हैं और प्रिजम का यह जो face होता है first inclined plane यह second inclined plane इससे first inclined plane या first inclined plane किसे बोलेंगे that is first inclined plane second inclined plane why we are called first inclined plane and second inclined plane we know that this is the white light white light है white light क्या होता है इसे दो मिक्चर आफ सेवन कलर मिक्चर आफ सेवन कलर जो साथ कलर का मिक्चर होता है तो जिस पर यह इसे अहों लोग बोलते हैं incident इंसिदेंट रेज यह लाइट तो जिस पर इंसिदेंट लाइट जिस इंकलेंड प्लेंट पर प्रिम की जिस इंकलेंड प्लेंट पर white light incident होते है that is called first inclined plane और जिससे निकलती है यह लाइट उससे बोले लाट है second inclined plane और यह जो लाइट है कि यह साथ कलर में स्प्लीट हो जाता है सेवन कलर में स्प्लीट हो जाता है और यह स्प्लीट होना वेटा स्प्लीट के इस अवर को ही हम लोग पोलते हैं स्प्लीटिंट आ इसकी डियंट और शौदीन इसका है पैसे कि यह से लिए कि एक अपक्रणीट आक और वेटीफूल the beautiful pattern of pattern of seven color of white light white light passing through passing through spectrum beautiful pattern of seven color of the white light through a prism passing through a prism is called spectrum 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 seven color violet indigo यहां पर ली देते हैं ऐसे one violet two indigo three blue four green five yellow six orange orange and seven red red की wavelength ज्यादा होती है red की wavelength बहुत ज्यादा होती है violet की wavelength कम होती है तो यहां पर हम इस पैटरन को अगर हम इस पैक्टरम में सो करते हैं तो वाइले टू रेड का यह इस पैक्ट्रम है और बेवलेंथ का यह बेवलेंथ का इंक्रीजिंग ओरर है मैसिमम आए तो यह पूरा इसी पूरे फेरामिन को बोलते हैं इस पैक्ट्रम तो आप इस पैक्ट्रम को ऐसे भी कर सकते हैं अब ब्यूटिफुल पैटर्न आफ शेवं कालर लाइक इस तरीके से उप्डूटिफुल पैटर्न आफ शेवं कलर साफ ड़ाइट लाइट इस पासिंग फ्रूवा प्रीजिंग इसकौर्ड इसक्त्रम और स्पैक्ट्रम में वह सेबन कलर क्या हूंगे वाइले एफिनिटी कलर बनेंगे लेकिन हम लोग दो मेन मेन कलर है वह सेवन कलर को मांनका है या करो सकते हैं पंडमेंटल कलर को होते हैं यह स्पेक्ट्रम में यह होते हैं तो यह स्पेक्ट्रम की पूरी हिस्थडी है करने लिए हमें यहाँ पर ढ।्रुब di Klub Rain के वारे में हो बिटाव और यह ऑता है इसी प्लेंग प्लेंट पर वाइट खाएगी ते इसी प्लेंड प्लेंग प्लें पर वाइट आहेगी दिसी दो मैट लाइट लाइट या इसी को बेटा बोलते हैं मिक्चर आफ सेवन कलर मिक्चर आफ सेवन कलर इंसी कि इंसी ड़ाइट और यह प्रिजम की बहुत इंपोर्टट प्रपरती क्या होती है यह नोट पोइंट में हमें सा याद रखेंगा कि बहुत इंपोर्टन प्रोफर्टी सिधा इंप मेंपोर्तेट को इसमें से लाइट होती है उसे यह क्या कर जाता है बेंड तुर्स धा बेस लाइं यह कर सकते हैं दर लाइट लाइट कि बैंस बेंस्ट वर्ट्स दा तू वर्ट्स दा बेस यह बेस की और जो है प्रिज्ट जो है अपने बेस की और यह लाइट को बेंट कर देती है तो यह यह इंसिदेंट लाइट है वाइक सर्सक्राइड लैसे चाहिब लाइट यहां से पेस्ट होने स्टार्ट हो जाएगा गर प१। इंसिदेंट एंगल इंसिदेंट एंगल यहां से इस्प्लिट होना स्टार्ट होगा यह कि शेवन कलर में वन तो त्री फॉर फ़ाइब शेवन कलर में यह स्प्लिट होने के बाद ऐसा पाइटर्न मिलेगा इसे बोला जाता है क्योंकि यह बेवलेंथ यह फ्रिक्वेंशी के इंक्रीजिंग और डिक्रीजिंग और में होगा इसे को बोला जाता है कि किसी प्रिज्म में से कोई वाइट लाइट होकर गुजरती है तो साथ कलर में डिवाइट हो जाने की घटना को ही इसपरजन बोला जाता है इस पूरी इवेंट को बोला जाता है और मिली हुई इस लाइट को जो वेवलेंथ या फ्रिक्वेंशी की निक्रीजिंग और डिक्रीजिंग में होता है इससे बूला जाता है स्पेक्ट्रम और बिसपरजन के बाद यह उता हैं एंगल प्रिक्वरजन यहां से यह भी देख लिए तो यह हमारा वाइलेट और यह हमारा आपने एंगल को बोला जाता है एंगल ओफ डिस परजन इस तरीकी से आपका डिस परज़न आफ लाइट भी समझ में आ जाना चाहिए कि अब आपने स्पेक्ट्रम में देखा कि साथ कलर में डिवाइड हो जाते थे प्रिजमें में से लाइट होकर जाती है तो यह डिवाइड जो होता था वो उस भी इवेंट को बोला जाता था डिस परजन तो क्यूं होता है डिस परजन यह फर्स्ट कुछिशन दिवाग में आता है इस पीड्द आफ लाइट इज डिपेंड अपां दर्इंड इंडेक्स जो लाइट की स्पीड होते हो रिफ्रेक्टिव इंडेक्स पर डिपेंड करता रिप्रेक्टिंग इंडेक्स इज क गपर कि अगर ये बोल रहा है कि अगर रिफ्रेक्टिंग इंडेउस लाइट की कलर पर करता है तो क्ता रिंडिर की यही मतलब इसका मतलब कलर डिपन करता है अब इसी रिफ्रेंस में जो है बेडिलेंसre है अलग अलग मीडियम में अलग अलग से चलता है या अलग अलग कलर जो होते हैं वह सिएक ही मीडियम में तो यहां पर यहीं लाइट इना चलता है speed on the refracting depend on the refracting refractive index जो light की speed है वो medium की refracting refractive index पर depend करता है और refractive refractive index depend करता है body की उसके light की color पर और color जो है वो color या wavelength पर depend करता है and hence the different color different color travel करता है different speed which is the main reason of the splitting of light फ्रोवा प्रिज्म में light जो split हो जाता है light का split होना यह जो event है कि यह कोई light white light seven color में जो split हो जाती है इसका main reason यही है इसका main reason यही है कि यह जो light है यह light depend करता है refractive index पर यहां light effective index और effective index depend करता है इसके color पर light के color पर और color या wavelength पर यही reason है कि अलग-अलग जो color की light है वो अलग-अलग speed से यह different speed से चलता है इसी वज़ा से split हो जाते हैं यह अलग-अलग-अलग करेंगे तो इस तरीके से आपको seven color का pattern रिख जाएगा तो काज़े आप इस परसम्स अगर बोला जाए तो न्यूटन कॉंसेप्ट में जो वाइट कलर को डिफाइंड किया गया था उस वाइट कलर में बेटा आपको एक फार्मूला दिया गया था बीब कि यह याद करने का एक सिंपल फंडा है बिब फॉर वाइलेट कि आई फॉर इंडिगो इंडिगो व्लू ग्रीन यलो आरेंज रेड यह न्यूटोनियन यह वह सकते न्यूटन के एकॉर्डिंग यह वाइट कलर की में साथ सेबन कलर की मिक्चर बताए गये थे और अज भी यही माने जाते हैं वाइले टेओ विलू गीरीन यलो आरेंज रेड अब इस यही निव्टन बाबा ने यही चीज को बोला था कि इसी को बोला था कि बिज़ेंड लाइट कि अगर वाइलेट तो इसका वेवलेंग 4,000 to 400 4,000 460 एंग स्ट्राम से फ्रीकेंसी की रेंज बताई थी कि 7.5 6.73 गुड़े तसकी घाच 14 हर्स होगा तो इस तरीकी से उन्होंने इंड़िगो का बदाया था इंड़िगो का सब्सक्राइब 4,000 460 यह अगर इंग स्ट्राम वेवलेंथ होगी देन दो फ्रीकेंसी रेंज इसका होगा 6.73 6.47 इसका इसका रेंज है ब्लू का बताया था 400 4640 तो फाल थाउजन तराम वेवलेंथ होगा अगर यह ब्लू कलर होगी तो और फ्रीकेंसी होगा इसका सब्सक्राइब 6.47 472 6.01 10 to the power 14 hertz अगर गिरीन होगी तो 5700 वेवलेंथ एंग स्टाम वेवलेंथ होगा और अगर गिरीन के फ्रीकेंसी की बात करें तो यहां से गिरीन की फ्रीकेंसी 6.01 1.2 5.19 x 10 to the power 14 hertz रिसकी फिल्वों फ्रीकेंसी होगी और यह लो लाक इस 5780 तो 5920 एंग स्टाम वेवलेंथ होगा और फ्रीकेंसी रिचिंग की बात करें हम यह लों की 5.19 2 5.07 यह तो 10 to the power 14 इसका होगा और इसका होगा और फ्रिक्वेंसी रेंज होगी और इसकी होगी फ्रिक्वेंसी पूरे को बोल गया विजबल लाइड और आप ज्यांस देखे न्यूटन को मैं ने कहा था कि वे लाइड होते हैं जिनका वेवलेंस फोर थाउजन तुएट थाउजन्ट होता है विजबल लाइड की वेवलेंस की रेंज थी 4000 तूएट थाउजन्ट और फ्रिक्वेंसी की रेंज है 7.5 x 10 to the power 14 Hz 23.75 x 10 to the power 14 Hz यह Newton की according visible light की रेंज थी और यह आपका पूरा spectrum का spectrum क्या होता है और dispersion क्या होता है का जब इसपर्जन का पूरा explanation है तो हम एक प्रीज्म के थुरू देखते हैं कि डाइवेशन क्या होता है सपोर्ट दायट बेटा तो प्रीज्म होता वो थ्रीडी होता है बट हम यहां पर प्रीज्म को प्रीज्म को जब सो करेंगे तो वो 2D में होगा हम सब लोग जौनते हैं फस्ट इंक्लाइंड ऐपलेजागिकरी शेटल क्या प्लेरीज तो दल्लिज्ण् दल्लिज्म。 यह बेश लगे considers लिए अंड मյरकृ। which is represent capital A this is the incident light incident light also called white light we can draw a normal on the first refracting surface this is normal this angle is I called incident angle incident angle तो बिटा हम जब white light को यहां पर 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 इंसिडेंट करते हैं तो यह सेवन कलर में स्प्लीट हो जाता है सपोज कर देते हैं कि यह एक पाथ पर ऐसे जा रहा है और एक लाइट इस तरीके से जा रहा है और यहां पर जोनों स्प्लीट हो जा रहे हैं तो यह लाइट का अगर हम दॉट लाइंत लाइं द्रह करें इस दिए ओडी अगर जीनल पाथ आफ लाइट इस गर क्या शोड़त ओनल लाइं डाटा इस औसमीनल आत्लाम हो जोड़ टाव दिए दो औरिजिनल पाथ आफ लाइट और यह रिफ्रेक्टेड पाथ आफ लाइट है अब यहां पर इस लाइट को हम अगर मैच करवा दें यह तो यह एक यह डेलिशन सो कर रहा है सब्सक्राइट इस डेलिशन इस डेल टू और इससे अगर हम देखें यह तो यह भी कुछ डेलिएट होगा और जिनल पाथ से इस इच सब्सक्राइट कर लेते हैं डेल वन तो टोटल डेलिशन किन्ना होगा टोटल डेविएशन तोटल डेविएशन डेलिशन डेलिज इकोल टू डेल एवन प्लस डेल टू किदर को थोड़ा और साफ भी बना दें बहुत इसमें थोड़ा सा वह रख बन दया है लेकिशन डेल लाइट यह इंशिदेंट लाइट है यह एक लाइट ऐसे गई और एक लाइट इस तरीके से ऐसे इस प्लिट हो गई तो यह और दीनल पाथ हाफ लाइट और देल बन और इसको आगे बढ़ा दें तो यह डेल टू तो डेल 1 and डेल 2 A B C डेल 1 and डेल 2 is equal to total deviation डेल 1 plus डेल 2 अब हम बात करता है कि angle of deviation depend किस पर करता है तो angle of deviation dependent of the angle of deviation तो फर्स्ट तो इस पर depend करता है कि इसकी refracting surface से जो normal है उस normal से incident light incident light normal जे कित्रा एंगल वाना है इसका मतलब एंगल of deviation is depend upon the incident angle I ये किस पर depend करेगा I पर angle of incident angle of incident sorry incident angle पर दिपेंड करेगा दूसरी बात angle of deviation और किस पर डिपेंड करेगा material आप अप्र पर material of पर किसरी बात और किस पर दिपेंड करेगा तो material पर डिपेंड करेगा किसरी बात कि ये किस पर डिपेंड करेगा और रिफ्रेक्टिंग इंडेक्स पर रिफ्रेक्टिंग इंडेक्स को पीटा मूसरी प्रिपेंड करते हैं रिफ्रेक्टिंग इंगल इंडेक्स पर डिपेंड करेगा प्रीज में एंगल इंडेक्स पर डिपेंड करेगा तो इसमें हम एक relation जानते हैं relation क्या है मूँ डैल इस इकोल टू मू माइनस वन इंटू ए यह फार्मूला होगा इसी के basis पर एक competitive भी फार्मूला है जिसे हम बोलते हैं कैची ला तो कैची ला जो होता है वो रिफ्रेक्टिंग्स मूँ इकोल टू होता है डैल ए प्लस बी बाई लैमडा वेर अबी इस आ कॉंस्टैंट और लैमडा इस बेवलेंग्स अफ दा लाइड हे इन इस फार्मूला मूँ ज़ए इस लिफ्रेक्टिंग्स इस दपीज में अंगल यह जो है प्रिज में अंगल है बट कैचिला में यह AB क्या है constant है and lambda is wavelength म्यूव्फ्रक्टिंगी इंडेक्स रिफरेक्टिंग इंडेक्स डाए टोटल डैलेसं यह तरिकेसे डाइयेसंडने रे आपलाइब बाय यह होगा और जो और इनल पाथ से लाइट जीटन पूरा डैवियेट होगी इसी को डैवियेशन बोलते हैं तो यहां से इस पूरे इस्पेक्ट्रम के दो तिन हेडिंग जो थे इस पूरा इसका कॉंसेप्ट है थाइंक्यू बीटा बिटा स्पेक्ट्रम में हम लोग जो कैची रिलेशन्शिफ है और फार्मूला डैल इस एक्वाल टू म्यू माइनस वन इंटो ए पर बेस्ड इस इस दो डैविये अंगल अव डैगेशन और रिफ्रेक्टिव इंडेक्स रिफ्रेक्टिव इंडेक्स और प्रिजम एंगल तो इस पर बेस्ड हम लोग एक नुमेरिकल लेते हैं और देखते हैं कि यह स्प्रेक्ट्रम का नुमेरिकल कैसे बन सकता है तो कंप्लीट इस गिवन फिगर का रे डाइग्राम कंप्लीट करना है चलंद यह बना रिफ्रेक्ट्व की फस्ट इंक्लाइन प्लेट पर यहां पर एक ब्लू और रेड कलर का लाइट इंसिडेंट और रहा है कि फाल आंद प्रिज्म जो प्रिज्म के सर्फेस पर फाल हो रहा है विच कलर डेविएट मोर कौन सा कलर जदा डेविएट होगा यह आपको पता लगाना है और इसका रे डाइग्राम भी कम्प्लीट करना है तो बी रोद एट दा एंगल अब डेवेशन का यह फार्मूला भ जानते हैं कैची रिलेशन्सिप में इक्वल टो ए पलस बी लैंबडा अब इसमें तो यह तो रिफ्रेक्टिव इंडेक्स अब यह जो है लेंबडा इज बेवलेंथ ओफ लाइट अब हम यहां यह मालूम हो चलना चाहिए कि अगर हम रेड कलर के लिए रेड कलर के लिए डेल आर कैलकुलेट करें देन म्यू आर माइनस वन इंटु ए यह फार्मुला तो जन्रल फार्मुला बिटा है जब हम रेड के लिए अलाव क करेंगे गे और मिंसे डु न्यूर नसी टैस और रेड कलर माइनस वन इंड प्रीज आंगल और सब कि लिए यह तो कौमन आप्लाई करके फार्मृ डे 600 सबलू कलर अगर हम अप्लाई करें फार भूबू कर जो एक अगर सब्सक्राइब करने के लिए देखें कौन सी वैलू ज्यादा ग्रेटर होगी तो वह ग्रेटर चेक करने के लिए मतलब ल की वैलू यह कहीं न काई ड़िपेंड देखेंड दोनों पार हमें यह पता चल जाए लेका सब्सक्राइब तो catchy relationship से देखे हैं अगर mu r के लिए apply करें तो mu r के लिए apply करेंगे तो a plus b दोनों constant से होंगे lambda और अगर हम यही यह for red color for red color अगर हम इसी तरीके से for blue color देखें catchy relationship तो me mu b equal to a plus b upon lambda b b for lambda b for wavelength of blue color lambda r means wavelength of red color to be know that the wavelength of the red color is more इस तरीके से हमें यहां से मिलेगा कि lambda r is greater than lambda blue सब से greater ही होता है अगर हम बात करें कि frequency की तो lambda r की frequency बहुत कम होती है और lambda sorry lambda नहीं अगर frequency को बीटा हम लोग f से लिखें तो f r की frequency बहुत less होगी और violet की frequency जादा होगी यानि कि अगर हम red से violet color की ओर चलें तो frequency की decreasing order मिलती है frequency की decreasing order मिलती है बट अगर हम violet से violet से red color की ओर जाएंगे तो baby length हमारा कैसे मिलेगा increasing order में चलेगा यानि कि red to violet अगर हम जाते हैं तो baby length हमारा increase होगा sorry red से violet जाएंगे तो baby length हमारा increase होगा अगर हम red से violet की ओर जाएंगे तो baby length तो increase होगा sorry बटा हम violet से red की ओर जाएंगे तो baby length increase होगा और अगर हम violet से red की ओर जाएंगे तो frequency decrease होगा इस तरिके से हम इतना जानता है कि red की जो red की जो baby length है लैम्डा वो कैसी है maximum और यहां पर जो violet की frequency है जो red की frequency है वो कैसी है minimum इस तरीके से अगर lambda r is greater than lambda v तो उसी बीच में कहीं पर blue आता है तो इस condition में lambda r बड़ा होगा lambda v से और lambda r की value जब greater होगी और यह से lambda r की value greater अगर है तो b को जब divide करेंगे तो value small आएगी और value small आएगी तो a में वो small value add होगा तो mu r जो होगा वो mu r और जो है वो छोटा होगा इस वाले value से क्योंकि lambda b की value छोटी है देखे लेमडा r की value बड़ी है बड़ी value से b को divide किये तो smaller value आएगी वो smaller values में add होगा बट lambda b जो है वो lambda भी छोटा है lambda r से तो छोटी value से जब b को divide करेंगे तो इससे तो इसलिए बड़ी value आएगी और यह बड़ी value जो आ रही है यह में add होगा तो mu b की value greater हो जाएगी it means mu r is less than mu b अब mu b की value बड़ी आगी mu r की value छोटी आ गई तो इस statement में हम बोल सकते हैं कि mu r की value कैसे आई है छोटी आ गई है mu b की value कैसे आई है बड़ी आ गई है तो mu b की value अगर बड़ी आई है तो तो fb इस वाले से तो बड़ा ही मिलेगा तो इस condition में हम यहां पर बोल सकते हैं डेल आर डेल आर एज देखे यह थोटी value है तो डेल आर इज लेस देन डेल बी अब हमें यह पता चल गया कि डेल आर लेस देन है डेल बी के तो हम इसका डाइग्राम कैसे ड्रॉडव करेंगे तो डाइग्राम ड्रॉडव करेंगे इसका एक्ट्वल पाथ दिस इस दो ओर शिदा और जिनल पाथ आप लाइट अर चिनल पाथ आफ लाइट पर हमें दिखाना है कि डेल आर की वैलू डेल बी से छोटी है तो यह होगी यह गेलार तो यह हो जाएगा यहां से यह एंगल डेल बी तो यह रे डाइग्राम भी बन गया और यह इसी स्रीज में एक और एक्जामपल लेकर हम इसको देखते हैं बेटा उसी स्रीज में यह नेक्ट कुश्चन है अबीम आफ लाइट आफ रेड ब्लू और यलो पाल्स आना प्रीज में इस इस दर राइट एंगल प्रेज्म ए बी एंड दिग्री यहां पर दिखते हैं रेड ब्लू और यलो कलर की एक मिश्च्चर जो बीम है वह पर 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 इंसीडेंट होता है यहां पर यह यह एलो कलर के लिए एंगई 45ी टो 45 इसका 090 हो जाता है यहॉलो कलर का वह the prism is placed in एक यह सबसे पहले हम सबसे कर देते हैं कि इंटर्फेस लाइन है इंटर्फेस लाइन है जो दो मीडियम को डिवाइड कर देता है I am suppose कर लेते हैं यह यह गलास और अगर कोई लाइट आद आरही है और वो लाइट ऐसे इसन यहां से आई फर्स पोजिशन यहां आगर श्री सेगंड पोजिशन यह थर्ड पोजिशन किसी एक आएसे यहां पर आए तो ऐसे निकल जा रहा है आइसे नार्मल से थोड़ा वेंड होकर आएसल निकल जा रहा है जिसी तरीके से तो ऐसे एंगल पर पहुंच गया जिस पर यह निकलने हाली जो लाइट है यह लाइट किसी दूसरे मीडियम ना लाकर उस इंटरफ्रेस लाइन की बिल्कुल पैरलाल ऐसे चलने लाइए तो जिस एंगल पर यह आई की जिस्मान पर यहां पर यही कंडिशन दे रखा है यलो कलर के लिए तो यहां पर हम लोग यहां पर यहां पर यहां यानि की यलो कलर के लिए अप्लाई करेंगे तो यलो कलर के लिए मिवाई साइन थीटा इस इकोल टू और मैं चीज आप यह हम भी जाते हैं कि म्यू वाई की वैलव म्यू वाई की वैलव बीटा यह सूंहस्माणR होगा कि यह स्माणर होगा सब्सक्तर यह इयानि कि रेड़ वाले से यह ग्रेटर होगा अगर र ग्रेटर है यूह इसके बात करें तो सिसकर म्री और होगा क्राइबु से लेम्डा बाइस-स-स्क में-स-स-क फिर Sports है तो इस डिफ्रेंस में अगर हम देखे कि वाग लेस्टन है तो इसके लिए साइन थीटर इकोल टुबान मिव आर लेस टेण अगर इस वैलू से लेस वैलू से इसको कैसे आएगी और अगर हम म्यू वाइप सक्रेडा वाई तो देखो यह ग्रेटर तो यहां पर लिख सकते हैं कि थीटा सी फ़ार ये यह गलर के लिए यह एंगल आप यहां से हमें साफ कंक्रूजन मिल गया कि अगर हम बात करें कि red color की तो red color का red color का जो ये light है इसके लिए ये लार्मल होगा ओढ़ में सब प्लें जो ने होता है और हमें सबसे पहले क्या करना है कि yellow color को तो ink praw एंगल की रिफ्रेंस में लेना है अब यलो कलर में सबसे बड़ा जो होता है यलो कलर के बाद सबसे बड़ी जो फ्रिक्रेंसी होता है वायलेट के हो जाती है वायलेटी इस तो अब यहां पर बचा कालर या तो यहां तो रहा है तो बहुत ज्यादा होता है तो यह रिफ्रेक्ट हो जाएगा इस बे में इस तरीके से और जो ग्लू होगा यह इस तरीके से नेचे चलाएगा यह हो जाएगा ब्लू कलर और यह है यह आपका हो जाएगा रेड तो यह इसका कि यह बटोजन और भी बोल सकते हैं कि ये नार्मल है तो इसका जो एंगल है डिफ्रेक्टिंग आइंगल है यह एर यह जो ओगा कि यह वहोगा यह लेस्टेन 45 डिग्री होगा लने खैंडकी अरिस तरीके से इस कुेंशन पूरा यह सोल्यूशन रहा सब्सक्राइब करना है आपको यलो लाइट यलो लाइट के रिए और फ्रिक्वेंची जिसकी फ्रिक्वेंची गिवन है स्लेशन फ्रिक्वेंची को गिवन धाक है विवन हां फ्रिक्वेंची फ्रिक्वेंची को गुटा एप से इक रिप्रेजेट्ट नहिंड एफ 5.4 10 to the power 14 हर्स हर्स फ्रिक्वेंसी की यूनिट होती है आजी क्या गिवन है तो स्पीड ओफ लाइट इस्पीड ओफ लाइट इस्पीड ओफ लाइट इसे सी से रिप्रेजेंट करते हैं और सी की वैलू दी गई है थिरी लाख मिंस बिटा होता है 1 2 3 4 5 0 3 1 लाख और इंटू किलो मीटर किलो मीटर मींस 1000 मीटर अपान सेकेंड अब सी की लाइट क्या होगी 1 2 3 4 5 6 7 8 3 इंटू 10 to the power 8 मीटर पान सेकेंड अब यह हमें इतना जिएफ यसे करेंगे तो इस फार्मूला हम लोग जानते हैं हो फार्मूला होगा होगा सी कोल टू एफ लैम्डा सी स्पीड अफ लाइट एफ फिकेंशी लैमडा बेवलेंट फाफ लाइट सी की जगहां पर फार्मूला में से रखे जो है हमें find out करना है लैम्डा तो question mark है लैम्डा इकोल टू question mark अब बिटा solve कैसे करेंगे लैम्डा इकोल टू 3 x 10 to the power 8 upon 5.4 x 10 to the power 14 solve करो इसे तो solve करेंगे यहां से दस्म लों cancel करेंगे एक 0 उपर ले लेंगे 54 आ जाएगा 10 to the power यहां से माइनस के यह किनना हो जाएगा माइनस 6 इसको solve करेंगे किनना आ जाएगा लैम्डा इकोल टू अगर हम 3 से डिवाइड करें 3 बन जा 3 2 3 8 जा 24 3 10 जा 30 2 से डिवाइड करेंगे तो 5 by 9 into 10 to the power minus 6 और साथ करेंगे तो 9 0.55 बस इतना ही लेते हैं 10 to the power minus 6 नाइनों में calculate करना है तो लैम्डा इकोल टू यहां लिख देते हैं लैम्डा इकोल टू मेरे खैसे होगा 5 5 0 into 10 to the power minus 9 मीटर यह मीटर में है यह सम मीटर में चल रहा है अच्छा यह minus 9 आया कैसे इसको देखेंगे तो जब भी यह decimal को हम राइट साइड ले दाते हैं तो डिवी हमारी नेगेटिव इंक्रीज होती है तो हम यहां पर 1 2 और अगर हम नैनो में लाना है तो 55 कर दिए 10 to the power minus 8 हुआ लेकि हम नैनो लाना है तो हम क्या करेंगे 55 एक 0 ले ले लेंगे 10 to the power minus 9 मीटर हो जाएगा यह लेंडा की वैलू नैनो मीटर में आ गया 10 to the power minus 9 यह आगा इसका आंसर इसी के तरह के एक और नमेरकल है इस रेंज और फ्रिक्वेंशी फार लाइट किसी लाइट के लिए यह फ्रिक्वेंशी की रेंज गिवेंड है यह गिवेंडायट सुल्यूशन में गिवेंडायट के रेंज आप फ्रिक्वेंशी है तो हम फ्रिक्वेंशी को एस वान से लिए रिप्रिजन करते हैं 3.75 10 to the power 14 हर्स और यहां पर बेविलेंच कैल्कुलेर करना है यह कैल्कुल देविलेंट यह फ्रिक्वेंशी अजर धिचेंट्य क कया सबक्क्राइब है तो ऑपन सेगेंट की लोगशसी की रविए मश् 아니라 किलो मीटर पिटा 1000 मीटर अपान सेकेंड हम इसे कह लिए सकते हैं तरी इंटू 10 पावर 5678 मीटर अपान सेकेंड अब को इसे की वैलो में मादू हो गलो है इस यहां से हो जाएगा लेंडा एफान और लेंडा इब टो सी की वैलु फ्री इंटू दी पावर एट यह जब इस वैलु को हम स्वाल करेंगे तो लैमडा वन इज़ें इक्वल टू देखें स्वाल होकर के इस इतना आएगा यहां से डबल दस मलो है दो जिरो उपर बढ़ा देंगे घीन सो हो जाएगा और 300 को डिवाइड करेंगे 375 से और इंटु 10 to the power यहां minus 6 हो जाएगा तो 300 को solve कर लेते हैं 375 यहां से 100 आजाएगा 312335 यह solve होगा अब 25 से यह 5 टाइम्स होगा यह 4 टाइम्स होगा यानि कि 4 by 5 और भी solve करेंगे तो यह जाएगा 0.8 कहना आएगा यह 0.8 लैम्डा 1 is equal to 0.8 10 to the power minus 6 लैम्डा 1 is equal to हमने बताया था कि जब decimal को right side ले जाते हैं तो degree क्या होती है minus में increase होती है 8 into 10 to the power minus 7 meter तो हमारा लैम्डा 1 तो मिल गया लैम्डा 1 मिल गया अब हमें दूसरा range पता करना है तो यहां से दूसरे वाला लैम्डा f1 f2 कितना हो जाएगा यानि फ्रिक्वेंसी फ्रिक्वेंसी इसकी लिए हमारा जो बेवलेंथ है लैम्डा 2 यह जूं कर लेते हैं बेवलेंथ और c तो वही होगा चेंज नहीं होगा यह constant value होती है speed of light है यह मीटर पांच साइगंड तो यहां से c equal to f2 lambda 2 और lambda 2 is equal to c upon f2 c की value चिपकाद हो यहां से उठाके 3 into 10 to the power 8 और f2 की value यहां से 7.5 10 to the power 14 तो यहां स्वाल करेंगे इसे वेटा हम लोग तो इसी तरीचे से हम इसको भी स्वाल कर लेते हैं लैम्डा 2 तो यहां स्वाल कर लेते हैं और यह स्वाल होगा और आगे जो होगा स्वाल होकर किनना आएगा है अगर हम डेसिमल को राइट साइड ले जाते हैं तो डिग्री माइनस में इंक्रीज होती है तो 4 into 10 to the power minus 7 meter लेंडा 2 की वैलू 0.4 4 into 10 to the power minus 7 meter आएगा तो रेंज अफ बेवलेंथ कितना होगा विटा इसका रेंज अफ बेवलेंथ रेंज अफ बेवलेंथ 4 into 10 to the power minus 7 meter तो 8 into 10 to the power minus 7 meter होगा यह इस question का complete solution है ठीक विटा इस पर अब फोर निमेरिकल होगे कल हम लोग आगे इसके पढ़ लेंगे थैंक्यू